तो लास्ट क्लास के अंदर हमने फॉर्मेट पूरा देख लिया था हमने। नाउ हर किसी को ये पार्ट विजुअल है तो बता दीजिए फटाफट से, और जिसको विजुअल नहीं है आपकी किताब जे आर मोंगा का क्वेश्चन है ये, ठीक है। एक बेसिक सा क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन पढ़ देता हूं मैं। अकाउंट बना लेते हैं, हम स्टॉक डेटर सिस्टम कर रहे हैं। सर सवाल एक बच्चे ने पूछा मेरे से, सर कैसे पता चलेगा कि ये स्टॉक डेटर सिस्टम है या डेटर सिस्टम है? देखिए ब्रांच एक्सपेंस क्या कहता है, देखो कहता है from the following particular branch prepare, क्या क्या प्रिपेयर करना है, branch stock account, okay. Branch stock account के बाद और क्या प्रिपेयर करना है, ब्रांच डेटर अकाउंट, ओके। उसके बाद ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट, ओके। इसके बाद ब्रांच एडजस्टमेंट। ये लाइन जो है ना इसने क्लियर कर दिया कौन सा मेथड है ये, स्टॉक डेटर सिस्टम। और कौन सा बनाना है, बुक्स ऑफ अकाउंट। तो देखो ये ना क्वेश्चन खुद ही सेल्फ ही कह रहा है कि भैया ये ये तुम्हें बनाने हैं, तो अब ऐसा नहीं कह सकते कि भैया इसमें जरूरत है या नहीं है, आपको बनाने पड़ेंगे उस सिचुएशन में, ठीक है। तो फटाफट से हम अकाउंट भी ड्रॉ कर लेते हैं। सबसे पहले कौन सा बना लेते हैं, लास्ट क्लास में बनाया था ना हमने, ब्रांच स्टॉक अकाउंट। ज्यादा बड़ा नहीं बनता ये, छोटा सा ही रहता है क्योंकि ज्यादा जानकारी आती नहीं है इसके अंदर। हाँ जी, तो जी अब ब्रांच डेटर जो है ना, स्टॉक ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट, ये थोड़ा बड़ा बनने वाला है। सर क्यों बड़ा क्यों बनेगा branch debtor adjustment account, sorry branch adjustment, क्योंकि पी एंड एल ट्रेडिंग दोनों होने वाला है उसमें, तो वो बड़ा ही बनेगा। तो मैं यहाँ पे ना डेटर बना लेता हूँ, क्योंकि मैं स्पेस का थोड़ा सा कमी होने के कारण मैं अपने हिसाब से एडजस्टमेंट मार देता हूँ। यहाँ पे डेटर बना लेते हैं। हाँ नहीं, फिर बाद में बच्चे भी बोलते हैं ना, जिनके पास नहीं है वो बोलते हैं सर हमारे पास किताब ही नहीं। कुछ बच्चे किताब लेते नहीं है, हर किसी की अपनी अपनी मजबूरी है। ब्रांच, एक बोला हुआ है ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट, ओके। तो ना हम, मैं एक पीछे का भी पेज ले रहा हूँ इसके लिए, क्योंकि मुझे ज़रूरत पड़ेगी। मैं यहाँ पे बनाने वाला हूँ आपके लिए ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट। और एडजस्टमेंट का एक और नाम क्या होता है, ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस। चलिए सर, एक ब्रांच एक्सपेंस भी बनाना है ना हमें, दैट इज ब्रांच एक्सपेंस।
एक एक करके पढ़ेंगे, जहां जहां जाना होगा हम करते जाएंगे। सबसे पहले सवाल देख लेते हैं क्या क्या कह रहा है, सवाल के अकॉर्डिंग चलना है हमें, क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग चलना है। कहता है कि Shri X has a retail branch at Allahabad, goods are sent by head office, head office भेज रहा है, branch selling price which cost plus 25%। तो अभी याद रखना हमारा कॉस्ट के ऊपर हम कितने परसेंट मार्कअप लेके चल रहे हैं, 25। अभी मैंने एक शब्द यूज करा, क्या, मार्कअप। तो एग्जामिनर डराने के लिए इतने शब्द यूज कर लेता है ना, एग्जाम में आ जाएगा कॉस्ट प्लस 25% नहीं, कॉस्ट प्लस मार्कअप 25%। बच्चा बोलेगा मार्कअप क्या आ गया, तो मार्कअप प्रॉफिट को ही बोलते हैं हम, ठीक है ना, लोडिंग को ही मार्कअप बोलते हैं। तो कॉस्ट प्लस 25%, all expenses branch paid by HO. तो सर इस वाले मेथड में तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। All cash collected by the branch from customer, चाहे आपका वो कैश सेल्स हो जो भी हो हमारा, is deposit to the credit HO, और एचओ को हम डिपॉजिट कर देते हैं from the following particular branch. आगे कहता है सर डेटर स्टार्टिंग में गिवन है और एंडिंग में 12,000 और 14,000, तो डेटर अकाउंट मैंने यही बना रखा है। तो डेटर के लिए क्या वो वर्ड यूज करने वाला हूं, to balance, to balance BD कितने, 12,000, और इधर क्या आ जाएगा बाय बैलेंस, बैलेंस सीडी 14,000। किसी को कोई दिक्कत, पहले दो पॉइंट हो गए हमारे, done. Inventory with the branch at invoice price, opening और क्लोजिंग, ओपनिंग 16 और क्लोजिंग 17, तो टू बैलेंस बीडी कितने, 16, और बाय बैलेंस 17। क्लियर। इसके बाद कहता है cash sales during the year, तो यहां पे तो सेल्स आ जाएगा और इसके अंदर कैश भी रहने वाला है, कितने, 60,000। और कहता है total amount deposit to HO during the year. चलिए इस पे स्टार लगाते हैं, देखिए यहां से क्या क्या निकाल सकते हैं। Return goods to HO at invoice price, तो बाय रिटर्न कितना रिटर्न है, 1 लाख नहीं 5,000, ये भी कर लिया। सैलरी पेड, कितना पेड किया है, सैलरी पेड किया है इसने 6,000 और रेंट पेड किया है 4,000। Discount allowed to customer, salary और रेंट आ जाएगा सर पीछे, पी एंड एल में आ जाएगा टू सैलरी छह हजार और टू रेंट कितने? चार हजार। इसके बाद आ जाते हैं sir discount allowed to customer, दो जगह, एक तो डेटर में कितने रुपए? दो हजार, दूसरा आ जाएगा हमारा यहां एक्सपेंस में टू डिस्काउंट। समझ रहे हैं ना पहले आप, क्योंकि कुछ चीजें जो अकाउंट में जा रहा है तो पी एंड एल में तो आना तय है, पहले ऐसा नहीं होता था पहले वाले सिस्टम में। अब आगे आ जाते हैं डिस्काउंट के बैड डेट्स, ये यहां जाएगा बाय बैड डेट्स कितने? एक हजार रुपए, पैसा डूब गया। और यही बैड डेट्स आ जाएगा हमारा कहां सर, यही बैड डेट्स आ जाएगा टू बैड डेट्स, एक हजार रुपया, एक हजार रुपए। चलिए इसके बाद आगे स्पॉइलेज। स्पॉइलेज क्या होता है? नष्ट हो जाना, सामान का नष्ट हो जाना, गुड्स का नष्ट हो जाना किसी कारण की वजह से, यानी एक तरीके से बर्बाद हो गया हमारा सामान, और बर्बाद हो गया तो लॉस है ये। अब ये वाला स्पॉइलेज जो होता है ना, हमेशा एबनॉर्मल लॉस होता है, हमेशा ध्यान रखिएगा। स्पॉइलेज कौन सा होता है हमारा? A B L, abnormal loss. तो स्पॉइलेज इधर लिख दें दो हजार। कई बार एग्जामिनर पता है दिखाने का स्टाइल अलग होता है, वो यहीं पे लोडिंग को अलग अलग कर देते हैं कि इतना पार्ट, अ, मतलब ट्रेडिंग में जाएगा और इतना पार्ट ब्रांच एडजस्टमेंट में जाएगा, तो कंफ्यूज नहीं होना, आप दोनों को जोड़ के देखिए। वो पता है क्या करेंगे, मुझे पता है कि कॉस्ट प्लस पच्चीस परसेंट है तो सेल्स पे बीस होगा, तो वो क्या करेंगे सोलह सौ दिखा देंगे ब्रांच, आ, एडज-, आ, ब्रांच एडजस्टमेंट में इस तरीके से लिख देंगे। तो घबराना नहीं है आपको, लास्ट तक इसी तरीके से चलना है, ठीक है। चलिए ये सारा इंफॉर्मेशन पुट कर दिया, आप एक पे स्टार लगा रखा था। अब इसको ध्यान से देखिए, कहता है कि टोटल अमाउंट डिपॉजिट एचओ, जो पैसा मेरे पास आया वही मैंने एचओ में डिपॉजिट किया। अब मेरे पास टोटल पैसा जो एचओ में डिपॉजिट किया वो किया सत्ताईस हजार का। क्या हमें बैंक अकाउंट भी बनाने को बोला गया है? एक सत्ताईस, बैंक अकाउंट तो बोला नहीं गया, समझिएगा। और मैंने नगद में सेल्स किया कितने का? नगद में सेल्स किया, तो आप दिमाग लगाइए कि सर साठ हजार नगद में सेल किया और अब ब्रांच को आपने एक सत्ताईस, ब्रांच ने हेड ऑफिस को एक लाख सत्ताईस हजार कैसे भेज दिया? तो ऑब्वियस से कहीं और से भी पैसे आए होंगे। तो पैसे आने का जरिया क्या है जो बच रहा है बीच में, कितने बच रहे हैं हमारे? हाँ सिक्सटी सेवन। जो ये सिक्सटी सेवन है तो ये उधार वाला पैसा आया होगा ना, यानी क्रेडिट डेटर से आया होगा, क्रेडिट सेल्स कह लो, ये किससे आया होगा?
डेटर से। लेकिन अगर ये सारे खर्चे मैं ही पे करता तो ये पैसा डेटर से नहीं आता, क्योंकि वो भी घट जाता है इसमें से। स्पेशली यहाँ कह रखा है all expense of the branch are paid by HO, तो मैंने तो पे नहीं किया भाई, वो पेमेंट कौन कर रहा है? एचओ। तो मेरे पास टोटल एक लाख सत्ताईस हजार आया, एक सत्ताईस में तो भैया साठ हजार का तो कैश सेल्स था, बाकी उधार सेल्स होगा, यानी कलेक्शन फ्रॉम डेटर। तो क्या यहाँ पे हम वर्ड यूज कर सकते हैं कलेक्शन फ्रॉम डेटर? कितने रुपए? अब देखो यहाँ से क्या निकाल पाओगे आप, टू में बैलेंस आएगा, क्या निकाल पाओगे, समझ रहे हो? और ये क्रेडिट सेल्स कहाँ यूज कर लेंगे, है ना, समझ रहे हो कैसे लिंक हो रहा है अकाउंट, देख रहे हो ना। अब आ जाते हैं हम इस पे, उसने क्या कहा था, एक ये ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट भी बोला था हालाँकि, तो ब्रांच एक्सपेंस अकाउंट है जो कि फाइनली जाएगा ब्रांच एडजस्टमेंट में, ठीक है ना। फाइनली कहां जाएगा, ब्रांच एडजस्टमेंट पे। तो जितने एक्सपेंस है, हालाँकि मैंने यहां लिख दिया है, हमें लिखना क्या चाहिए था, सैलरी। हाँ बोला हुआ है सवाल ने तो बनाना पड़ेगा। देखो सैलरी इधर आ जाएगा और रेंट इधर आ जाएगा और डिस्काउंट नहीं, डिस्काउंट तो देखो ब्रांच का एक्सपेंस, तो ब्रांच एक्सपेंस मतलब जो कि पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है। अभी मैं बता दूँगा, इस वाले अकाउंट को थोड़ा होल्ड कर देते हैं, ठीक है, नहीं तो फिर कंफ्यूजन ना हो जाए। यहाँ तक सब कुछ एकदम बढ़िया समझ में आ रहा है, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं फटाफट से अकाउंट को क्लोजिंग के टाइम पे। मतलब ये सारा हमने इन्फॉर्मेशन ले लिया, जितने भी बच्चे लाइव में हैं, जितने भी बच्चे फटाफट बता दीजिए, कोई डाउट, चाहे ऑफलाइन में बच्चा है किसी को कोई डाउट बता दीजिए। यहाँ तक समझ में आ रहा है, बहुत सिंपल चल रहा है हमारा सब कुछ, ठीक है ना, क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। चलिए अब यहाँ से सबसे पहले टोटल अगर हम करते हैं तो यहाँ से टोटल शायद कुछ ना निकले, और कुछ निकलेगा तो इधर शॉर्टेज और इधर निकलेगा तो सरप्लस भी आ सकता है, समझ रहे हो ना बात को। तो टोटल करते हैं कितना। अब यहाँ पे देखो सबसे बड़ी बात है यार, गुड सेंट नहीं लिखा हमने, क्या नहीं लिखा, अब यहाँ गुड सेंट निकल जाएगा, समझ रहे हो, क्योंकि बिना गुड सेंट के हम माल कैसे बेच रहे हैं, हमारे पास सामान सोलह हजार का और बेच लाखों में रहे हम, तो आया होगा ना सामान, तो कहाँ से आया होगा, एचओ से आया होगा, तो वो बैलेंसिंग फिगर आएगा। टोटल कर लेते हैं सर, 87 इसको कर लेंगे तो ये आ जाएगा 120, नहीं 127 आएगा, नहीं 127 तो नहीं आएगा,
भैया ये आएगा सिक्सटी सेवन।
67 ये तो यहाँ पे नहीं आएगा भाई, यहाँ पे निकालेंगे ना टोटल करके क्रेडिट सेल्स, तो यहाँ से उठ के जाएगा।
ये एटी फोर आएगा एटी।
ये टोटल 84, एक चालीस तो अकेला ही है सर, चौदह हजार है ये 84, इधर, और ये सेवेंटी फोर यहाँ आएगा, और वन थर्टी फोर।
सेवेंटी फोर कैसे आएगा? सेवेंटी टू नहीं आएगा, सेवेंटी टू आएगा, सेवेंटी टू आएगा, सेवेंटी फोर।
भाई गलत सलत क्यों बता देते हो?
भैया ये सोनू है, सेवेंटी टू है।
हाँ सेवेंटी टू है।
बुक में देख रहे हैं फिर भी गलत है।
अच्छा बुक में नहीं देखा मैंने। कर ले कर ले।
एक लाख बत्तीस, इसका टोटल करिए, एक सैंतीस, एक उनतालीस और एक उनचास, पचास मान लो, एक छप्पन, one fifty six minus sixteen thousand, one sir one forty. तो ये देखो ये किस पे है? आईपी। ये किस पे है? कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? आईपी। जब सब कुछ आईपी पे, और ये तो कॉस्ट निकला ना, तो अब इसे आईपी पे बनाना पड़ेगा, इसमें ऐड करो प्रॉफिट। कितने परसेंट बोला है कॉस्ट के ऊपर? दैट इज कॉस्ट निकला, कॉस्ट के ऊपर पच्चीस परसेंट ऐड करो।
ऐड करना है।
हाँ पच्चीस परसेंट सत्तर, पैंतीस, और कितना बन रहा है ये?
एक लाख
ती-, हाँ?
एक लाख एक लाख।
भाई ये कैलकुलेटर बदलते क्यों नहीं, गलत बताता है तो।
गलत निकाले।
एक पिछहत्तर, मैं भी एक बार देख लूँ सही आईपी निकाला है, एक बार बुक में चेक करिए। मेरे हिसाब से ये आईपी पे ही आया एक चालीस, एक मिनट, एक चालीस ही आया ना इस पे, हाँ, क्योंकि यहाँ पे इसने कर दिया है, क्योंकि सारा सेल में ही चल रहा है तो ये भी सेल ही आ जाएगा।
एक
तो ये क्या आ गया सर, एक चालीस, ठीक है ना। ये दोनों अकाउंट समझ में आ गया, ये डिफरेंस बैलेंसिंग फिगर
जो ये कॉस्ट पे जो पच्चीस परसेंट
नहीं, ये सारा सेल्स पे है और इधर भी सेल्स ही है सारा, तो बीच में डिफरेंस भी सेल्स पे ही आया होगा। नहीं, वो अलग से क्वेश्चन बोल देगा, अभी एक क्वेश्चन देखेंगे वो बोलेगा अलग से, ठीक है ना। यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया। ये दोनों अकाउंट का इंटरलिंक। अब सर इसके लोडिंग को लेना है, ओपनिंग पे लोडिंग वैसे तो इसने बोला कॉस्ट प्लस पच्चीस परसेंट, तो आपको पता है कि वहाँ पे हम क्या लगाएँगे, सेल्स के ऊपर कितना बनेगा, टेबल याद करवाया था, तो सोलह दूनी बत्तीस सौ और चौदह दूनी अट्ठाईस, तो इधर बाई साइड में जाएँगे, बाई साइड में लोडिंग, लोडिंग किस पे, ओपनिंग स्टॉक पे सर बत्तीस सौ, और बाई साइड में लोडिंग, लोडिंग किस पे सर, गुड सेंट पे, जो कि निकाला है अट्ठाईस हजार, ठीक है। अब आ जाते हैं इधर, अब
सत्ताईस हजार।
अरे वो कोई दिक्कत नहीं, वो स्पॉइलेज को माइनस कर दिया होगा, ठीक है। तो ये आ गया, रिटर्न वगैरह भी उसने एडजस्ट कर दिया होगा ना, आप देखना सारा सेम आएगा। अब इस पे तो निकलेगा नहीं, रिटर्न पाँच हज़ार, पाँच हज़ार पे बीस परसेंट कितना, एक हज़ार, उसका लोडिंग इधर आ जाएगा रिटर्न का, रिटर्न का एक हज़ार, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं सर और किस पे आएगा, स्पॉइलेज। स्पॉइलेज कौन सा लॉस है, एबनॉर्मल। एबनॉर्मल का क्या ट्रीटमेंट बताया था सर कि यहाँ पे आएगा आपका लोडिंग और उसका बाकी बचा हुआ पी एंड एल में, ठीक है, याद आया आपको। तो फटाफट आ जाते हैं, कितना दो हज़ार का है, तो दो हज़ार का लोडिंग निकालेंगे तो क्या आ जाएगा सर, लोडिंग चार सौ, तो बाकी सोलह सौ कहाँ चला जाएगा, टू एबनॉर्मल लॉस सोलह सौ, समझे बात, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं और क्या है सर, क्लोजिंग स्टॉक सत्रह हजार पे चौंतीस सौ बनेगा, टू लोडिंग, ये है सर क्लोजिंग स्टॉक पे, ये है ए बी एल पे, ये ब्रैकेट में लिखना है, और ये है सर रिटर्न पे लोडिंग कितने, चौंतीस सौ। फटाफट जीपी निकालिए, अट्ठाईस और तीन ग्यारह इकतीस दो सौ है ना, इकतीस दो सौ, यहाँ पे आएगा टू जीपी, जीपी करिए अड़तीस, अड़तालीस माइनस करिए
इकतीस बारह।
कितने बताइए, अरे भाई इकतीस दो सौ में से आप अड़तीस, छब्बीस, छब्बीस चार सौ बाय आ जाएगा जीपी। मैं कह रहा हूँ इस कैलकुलेटर को यूज करना बंद कर दो, आप ओरिजिनल कैलकुलेटर ले लो, नहीं तो परेशानी रहोगे।
ये इस कॉलेज को भी इसमें ऐड कर देना। मैं उसमें
चलिए यहाँ तक नहीं, इसमें तो करा ही है, स्पॉइलेज तो ऐड ही है, ये समझ में आया। अब यहाँ से फाइनल क्या आएगा, एनपी सर छब्बीस चार सौ। फटाफट देखिए क्या हम निकाल पाए हैं एनपी, बुक से एकदम मैच होना चाहिए। हाँ अमाउंट इधर उधर बुक से दिख सकता है, ब्रांच एक्सपेंस अभी अलग से समझा दूंगा मैं। अरे छः चार दस दो बारह तेरह चौदह छः सौ माइनस करो ना, छब्बीस चार सौ में से चौदह छः सौ,
ग्यारह ग्यारह।
चेक करिए बुक में।
ठीक है ना। अब आप एक चीज ऑब्जर्व करेंगे, मैंने तो ये करा, ये चीज आपको बिल्कुल समझ में भी आ गया। अकाउंट की डिमांडिंग पे अगर जाएं तो अकाउंट कितने डिमांड कर रहा था, अकाउंट बोल रहा था सर नंबर वन बनाइए स्टॉक अकाउंट, बना लिया। नंबर दो बनाइए ब्रांच एडजस्टमेंट, बना लिया। नंबर तीन बनाइए डेटर, बना लिया। नंबर चार इसने कहा कि एक्सपेंस भी बनाइए। मैंने एक्सपेंस अकाउंट नहीं बनाया, इसके बदले मैंने इसके अंदर ही पुट कर दिया एक्सपेंस को। समझ में आ रहा है? अब एक्सपेंस अकाउंट बनाएंगे तो एक्सपेंस पेमेंट होगा ना उसको, और पेमेंट कौन दे रहा है, एचओ, ठीक है। तो हमारे लिए खर्चा, अब ये खर्चा जो है हमने तो डाला पी एंड एल में, तो खर्चा क्या होगा, एक्सपेंस टू बैंक, या फिर हम क्या कर देंगे, एचओ कर देंगे, क्योंकि एचओ देगा इसको पेमेंट, और एचओ टू बैंक कर देंगे। तो एक्सपेंस अकाउंट में जिसका पेमेंट होना है, जिसका वो सारे खर्चे दिखा देंगे। आपके किताब में कर भी रखा होगा, दिखाओ, इसे हटा दो पेज को। देखिए शायद बनाया नहीं बनाया पता नहीं, नहीं बैंक अकाउंट बनाने के बोला ही नहीं है।
मगर इसमें जो ट्रांजेक्शन हम कर रहे हैं तो
आप बनाना चाहते हो बना सकते हो। बैंक अकाउंट मुझे बनाना होता तो मैं इधर लिखता टू बैलेंस बीडी है नहीं, बाई बैलेंस सीडी है नहीं, कलेक्शन फ्रॉम कैश इधर आ जाता, पेमेंट इधर आ जाता, बैलेंसिंग फिगर निकल के आ जाता क्या, पेमेंट टू डेटर, मतलब कलेक्शन फ्रॉम डेटर आ जाता। तो वो बनाना चाहते हो तो बना सकते हो। आप किताब के अंदर देखोगे ना, देखो ब्रांच अलवर पी एंड एल अलग से बना दिया, ब्रांच डेटर एक्सपेंस बनाया नहीं क्या इसने? कौन सा क्वेश्चन चल रहा है हमारा, आगरा ही है ना? अच्छा, ये एक्सपेंस बना रखा है। देखो सबसे पहले ब्रांच एक्सपेंस में क्या है, सैलरी और रेंट। मैं इधर लिख रहा था ऐसे सैलरी और रेंट, इन्होंने ब्रैकेट में डाल दिया, फर्क क्या पड़ता है, ठीक है। और इधर बाई साइड में देखो क्या लिख दिया इसने, ब्रांच एडजस्टमेंट। कहाँ जाएगा ये branch adjustment P and L में ले जाओ दस हजार, और इकट्ठा अमाउंट यहां ले गए दस हजार। मैं दोबारा बताता हूं, देखो समझो वही चीज मैं कर रहा था। मैं पता है क्या करना चाह रहा था, मैं चाह रहा था कि भैया खर्चे का अकाउंट बोला है ना, तो जो खर्चे का पेमेंट करोगे उसको लिखना है यहाँ, जो पेमेंट, तो सैलरी होगा, सैलरी छह हजार, उसके बाद रेंट होगा, रेंट कितना चार हजार। क्या डिस्काउंट का पेमेंट होता है, क्या बेड डेट्स का पेमेंट होता है, क्या एबनॉर्मल लॉस का पेमेंट होता है? नहीं। और कौन कहां लेके जाएंगे इन सभी खर्चे को, तो यहां भेजना ही है ना। ये कौन सा है, branch adjustment P and L. Sir कितना आएगा, टेन के, टेन के और टेन के, और ये टेन के एग्जैक्टली उठ के आ जाएगा यहाँ पे। जो ये वाला पॉइंट है ना, मैं यहाँ पे सर्कल भी कर देता हूँ, ये वाला पॉइंट मैंने यहाँ अलग अलग दिखाया, इसके जगह पे क्या लिख दोगे आप, सीधा टेन के, और यहाँ पे जो आएगा वो आ जाएगा एक्सपेंस। आप आंसर में भी चेक कर सकते हैं बस, समझ रहे हो, क्लियर है? तो इस तरीके के क्वेश्चन पंद्रह नंबर में पूछे जाएंगे।
बैंक अकाउंट ये लीजिए, चलिए बैंक अकाउंट कह रहे हैं।
सारे अकाउंट बैंक अकाउंट
बैंक अकाउंट के अंदर देखिए सबसे पहले बैंक अकाउंट के अंदर हमारा पैसा आएगा इस साइड में, जाएगा इस साइड में। तो पैसा भेजा है हमने एचओ को, बाय एचओ को भेज दिया कितना 127, और मेरे पास आया कैश सेल से, कैश सेल से कितना आया 60। अब, अब तो कुछ लेना देना बताया नहीं है तो 127, 127, तो बाकी जो बचा ना वो कलेक्शन कहीं ना कहीं से आया है, तो किससे आया होगा, डेटर से, कितने, और ये डेटर में पहुँच जाएगा। ठीक है ना, समझ में आ रहा है। मैंने कलेक्शन फ्रॉम डेटर लिखा, ऑल्दो यहाँ पे आपने डेटर लिखना चाहिए। समझ में आया? एक और सवाल देखें बच्चों ने, हाँ
इसका क्रेडिट साइड इधर है, क्रेडिट साइड इधर है,
इसका
क्रेडिट साइड।
ये डेबिट है, हमेशा ये डेबिट इधर ही रहता है। दुनिया में ऐसा कोई सा अकाउंट नहीं है जिसका इधर क्रेडिट हो जाए। कोई भी दुनिया में कोई भी अकाउंट हो, डेबिट इधर होगा, क्रेडिट इधर होगा। बैलेंस बीडी डिपेंड करेगा, लाइबिलिटी है तो बैलेंस बीडी क्रेडिट से स्टार्ट होगा, यानी घर यही है। अब भैया जिसको क्रेडिट में जाना है तो वो इधर चले जाए, ये नहीं कि क्रेडिट को उठा के इधर लिया है, ठीक है ना। तो वो चीज है कहानी। चलिए ये सवाल हमने कर लिया फटाफट। किसी बच्चे को डाउट, ब्रांच एक्सपेंस में ही एक्सपेंस आएगा, दो ही एक्सपेंस, बिल्कुल दो ही, जिसका पेमेंट करेंगे ना वही एक्सपेंस आएगा सिर्फ।